Kahani Kursi Ki में अब एक खबर जरा वाराणसी से आपको बता दें। Varanasi Court आज ज्ञानवापी मस्जिद परिसर के वैज्ञानिक सर्वे का निर्देश देने वाली याचिका पर अपना निर्णय सुनाने जा रहा है। 14 जुलाई को सभी पक्षों की बहस इस मामले में पूरी हो चुकी है और आज कोर्ट को यह तय करना है, ये आदेश, इस पर फैसला देना है कि इसकी एएसआई जांच हो, आगे सर्वे हो या न हो। इसी साल मई महीने में पांच महिलाओं की ओर से याचिका दाखिल हुई थी, जिस जिन्होंने पहले मंदिर परिसर के अंदर श्रृंगार गौरी स्थल पर प्रार्थना करने की अनुमति भी मांगी थी। रुचि कुमार हमारी सहयोगी इस, इस खबर पर आपके साथ जुड़ रही हैं और डिटेल के लिए, और अभी तक जो कुछ हो चुका है रुचि वो भी बता दीजिएगा इस पूरे मामले में आज क्या बड़ी अपेक्षा है याचिकाकर्ताओं को।
देखिए, आज का दिन जो याचिकाकर्ता हैं, जो महिलाएं हैं जिन्होंने पहले श्रृंगार गौरी में रोजाना पूजा की अनुमति कोर्ट से मांगी थी, वही महिलाएं एक और याचिका लेकर यहाँ जो कोर्ट है जिला जज की वहाँ पे गई थी। उन महिलाओं का कहना था कि जो पूरा ज्ञानवापी परिसर है उसका एएसआई से सर्वे कराया जाए। अब इस पे आज फैसला आना है। जो सब वादी लोग हैं वो जिला जज की कोर्ट में पहुंच चुके हैं, बस इंतज़ार है कि जज आएं और इस पर फैसला सुनाएं। अब इस जो फैसला वो सुनाते हैं और जो या, याचिकाकर्ता ने अपील की है कि यहाँ पर एएसआई सर्वे किया जाए, कराया जाए, उनका ये कहना है कि अगर एएसआई सर्वे होगा, हालांकि वो ये भी कह रही हैं सब महिलाएं और जो हिंदू पक्ष है कि उनको पूरा यकीन है कि जहां पर gyanvapi masjid है वहां पर पहले मंदिर था और समय-समय पर उसको तोड़ा गया। बाद में जो काशी विश्वनाथ मंदिर हम इस समय देखते हैं वो अहिल्याबाई होलकर ने बाद में अलग से बनवाया, लेकिन जहाँ पर gyanvapi है वहाँ पर मंदिर था, ये वहाँ पर बिल्कुल साफ समझ में आता है। लेकिन अगर कोई वैज्ञानिक सर्वे होगा और उसकी रिपोर्ट आएगी तो जो उनका दावा है उसकी ज़्यादा पुष्टि होगी, इसलिए वो एएसआई सर्वे की अप, की मांग कर रहे हैं, उसको लेकर कोर्ट में गए हैं।
जी।
उधर जो मुस्लिम पक्ष है, जो मस्जिद की कमेटी है, उनका कहना है कि सर्वे की फिलहाल कोई ज़रूरत नहीं है और अगर ये सर्वे होगा तो इससे मस्जिद को नुकसान पहुंचेगा। जी सौरभ।
रुचि, बहुत शुक्रिया आपका। कुछ बड़ी खबर आती है तो फिर आपके पास हम लौटेंगे। अभी जो तस्वीर लेकिन स्क्रीन पर चल रही थी उसको स्क्रीन पर लें जरा, क्योंकि अभी तक की जो कुछ भी वहां प्रकरण हुआ है उसमें ये जो मस्जिद के अंदर का जहां पर वुजू किया जाता है, तो वो जो छोटा सा तालाब है या हौज है, उसके अंदर जो गोलाकार आपको दिखाई दे रहा है कुएं जैसी आकृति छोटी सी, उसके अंदर से शिवलिंग नुमा आकृति निकली और उसको लेकर अभी तक ये दोनों तरफ का दावा यह है, एक कह रहा है कि ये फव्वारा था, मुस्लिम पक्ष ये कह रहा है, मस्जिद से जुड़े लोग कह रहे हैं, और दूसरी ओर जो हिंदू पक्ष है उनका मानना है कि नहीं यही शिवलिंग है, वो वो असली शिवलिंग जो सामने, ठीक इसके सामने जो काशी विश्वनाथ मंदिर है वहां से आ, आ, ये वो मंदिर, ये ओरिजिनल काशी विश्वनाथ मंदिर का शिवलिंग है। और दरअसल बाद सामने जो मंदिर बना वो तो जो टूट गया था मंदिर, उस एक किस्म से उसकी भरपाई करने के लिए एक एक नया गर्भगृह जो वहां पर बनाया गया, लेकिन असली शिवलिंग जो है वो यहीं पर है। जहां तक जांच की बात है प्रदीप जी, कोर्ट अदालत ने कोर्ट कमिश्नर भी नियुक्त किया था और कोर्ट कमिश्नर ने एक अपडेट आ रहा है, साढ़े तीन बजे इस पर फैसला आएगा। कोर्ट कमिश्नर ने घूम घूम कर मस्जिद परिसर के अंदर सब जांच की भी थी, उसका वीडियो भी बने थे, लेकिन वो सामने नहीं आए, ना तस्वीर सामने आई, बल्कि उसकी जानकारी लीक करने के लिए अदालत ने कोर्ट कमिश्नर को हटा भी दिया था, जो एडवोकेट थे वो। लेकिन उस वक्त ये बात तो लगभग साफ हो गई थी कि अंदर जगह जगह ऐसे चिन्ह मिले हैं जो किसी मंदिर में ही होते हैं। बल्कि यहां तक पता चला था कि जो मस्जिद की गुंबद है उस गुंबद के अंदर भी एक किस्म की फॉल्स सीलिंग है जो कि एक मंदिर का चक्र हो सकता है, शीर्ष हो सकता है।
हम्म। देखिए, दुनिया में कहीं भी शिव मंदिर हो, वहाँ मतलब शंकर भगवान का शिवलिंग शिवलिंग जो है वो कहाँ पर स्थापित है ये आपको पता चलेगा नंदी की स्थिति से। आज जो वो खंडित नंदी वहाँ पर है, उनका मुंह जो है उसी तरफ है जिधर ये फव्वारा बता रहे हैं, जो शिवलिंग है दरअसल में। तो ये मे, मेरा मानना है, मतलब अदालत क्या फैसला देगी वो अलग, अलग बात है, लेकिन एएसआई मतलब कोई वैज्ञानिक सर्वे सत्य जानने के लिए हो, उसमें क्यों ऐतराज़ होना चाहिए, उससे भागने की क्या ज़रूरत है।
ठीक है,
और और जो देखिए जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है उसका सहारा लेते हैं कि उसमें आप जो है जो यथास्थिति है उसको बदल नहीं सकते हैं। ये जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ जो अब चीफ जस्टिस हो गए हैं, ये उनकी कोर्ट का फैसला था जिसके कारण ये ये सारी कार्रवाई शुरू हुई। क्या कहा था उन्होंने कि ये ठीक है कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के तहत किसी भी 15 अगस्त 1947 की बात जो स्थिति है वो बहाल रहेगी, लेकिन कोई भी धर्म स्थल दरअसल उस धर्म का है कि नहीं इसको तो वेरीफाई किया जा सकता है, इससे वो कानून नहीं रोकता है। इसीलिए उन्होंने इस सर्वे की इजाज़त दी। जो लोअर कोर्ट ने कहा था, बाद में उन्होंने कहा कि मामला बहुत गंभीर है, इसको जो है डिस्ट्रिक्ट जज को डील करना चाहिए, तो डिस्ट्रिक्ट जज की कोर्ट में चला गया मामला।
नहीं, ये भी अब समझने वाली बात है जो भी आपने कही। अब ये सर्वे हो रहा है, सर्वे मान लीजिए सर्वे के आदेश दे देता है, कोर्ट दे देता है, सर्वे होता है, सर्वे में ये पता चलता है कि भाई नहीं, ये तो स्ट्रक्चर जो ओरिजिनली मान लीजिए किसी मंदिर का स्ट्रक्चर है और नंदी जिस ओर देख रहे हैं वो, वो कुछ और नहीं, वो शिवलिंग ही है जो हमको सामने दिखाई दे रहा है। तो क्या होगी दूसरी मांग ये होगी कि भाई इसका मतलब ये ओरिजिनली मस्जिद है नहीं, तो इसका जो ये जो इसका ओरिजिनल स्वरूप था उसमें इसको दोबारा रखिए, दोबारा लेकर के आइए, यानी आप मस्जिद को मंदिर में कन्वर्ट कीजिए।
बिल्कुल, औरंगजेब के लोगों ने तोड़ा था, ये तो इतिहास में मतलब लिखा हुआ है, ऐसा तो है नहीं। मतलब देखिए, दीवार दिखाई देती है, दीवार पर जो कुछ बना हुआ है, दूसरे जो चिन्ह हैं, सारे हिंदू धर्म के धार्मिक चिन्ह हैं वहां पर।
वो तो वहां पर जो दीवार दिखाई देती है, नहीं मैं यहां से आगे की बात आपसे कर रहा था कि यहां तक भी हो जाए, मान लीजिए कि ये सर्वे में स्थापित हो जाए कि भाई यहां मंदिर था, क्या हमें वो जो जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है वो कानून उसके बाद इजाजत देगा? उसको कानून के बगैर इजाजत होते हुए इजाजत मिलेगी कि आप मंदिर बना लीजिए?
बिल्कुल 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 बिल्कुल। अगर अगर ये साबित हो जाता है कि ये मंदिर था तो वो उसका स्टेटस वही बना रहेगा, ये मंदिर हो जाएगा।
हम्म, मंदिर हो जाएगा वो। तो क्या करेंगे अभी जो आप अभी जो स्ट्रक्चर दिखता है आपको मस्जिद का, वो स्ट्रक्चर क्या कर लेंगे आप?
ये
कोई भी क्या कर लेगा?
जो उस उसको रिप्लेस कर दिया जाएगा। अब तो टेक्नोलॉजी है, उठा के कहीं और आप ले जाके रख सकते हैं उसको।
मस्जिद को कहीं और ले जाएँगे,
हाँ हाँ गिराने की ज़रूरत नहीं है,
डिमोलिश करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
डिमोलिश करने की ज़रूरत नहीं है।
मेक शिफ्ट टेक्नोलॉजी से जो है कर सकते हैं।
अब पूरा पूरी पूरी बिल्डिंग आजकल तो शिफ्ट हो जाती है,
तो ये मुमकिन है आप कह रहे हैं, कानूनन भी मुमकिन है, टेक्नोलॉजिकली भी मुमकिन है,
मुमकिन है। हाँ हाँ हाँ,
लेकिन क्या,
इसी इसीलिए मुस्लिम पक्ष जो है वो एएसआई सर्वे का विरोध कर रहा है। इसीलिए मुस्लिम पक्ष जो है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का सहारा ले रहा है कि उस उसको देखते हुए उसके मद्देनज़र जो है ये ये इस मामले को खोला नहीं जा सकता।
लेकिन वो कानून रोकता नहीं इससे, सर्वे से तो कम से कम बिल्कुल नहीं रोकता।
नहीं, कानून रोकता नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट का कहना है।
लेकिन क्या देश अब एक और मंदिर मस्जिद विवाद के लिए आपको लगता है कि देश के पास ऊर्जा है?
नहीं, ये दिशा तो उसी तरफ जा रही है, इस पूरे मामले की दिशा चाहे इसकी हो या मथुरा की हो, क्योंकि देखिए ओरिजिनल मांग इन तीनों स्थानों को को लेके थी। अयोध्या का मामला ओपन था तो इसलिए वो चला इतना लंबा। यहाँ दोनों जगह मथुरा में और यहाँ मंदिर और मस्जिद अलग अलग, वहाँ ईदगाह बना हुआ है और जन्मभूमि मंदिर बना मथुरा में, और यहाँ काशी विश्वनाथ का मंदिर अहिल्याबाई होलकर ने बनवाया था, और ये gyanvapi masjid. तो ये जो है दिशा तो वही है, लेकिन अब किस रूप में जाएगा, कैसे जाएगा, क्या फिर कोई आंदोलन होगा कि नहीं, कि नहीं होगा। अब कानून वाली बात है, मैं थोड़ा सा मेरा उसमें मत विभिन्न है। कानून इसकी इजाज़त तो देता है कि सर्वे करके आप साबित करिए कि क्या है, धर्मस्थल है, लेकिन अगर मान लीजिए जो आपने कहा वो साबित हो, तो क्या ये इसको यथास्थिति बरकरार रखने वाली स्थिति क्या होगी? क्योंकि सैंतालीस में यथास्थिति तो मस्जिद की थी, तो उस, उस कानून तो तो कानून इसमें को
कानून बड़ा क्लियर है, जो चीज जो सैंतालीस में हो रहा था वही होगा।
नहीं, अगर सैंतालीस में आप, आप अगर ये गलत साबित होता है कि वो मस्जिद थी, वो दरअसल सैंतालीस से पहले से मंदिर था,
लेकर
हम्म।
तो इस ये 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 सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है हम उसकी बात कर रहे हैं, ये हम अपनी अपनी राय नहीं बता रहे हैं।
नहीं, ये का, ये कानूनी बहस चलेगी इस पे, अलग अलग इंटरप्रिटेशन, एक इंटरप्रिटेशन चलेगा उसका।
ये जस्टिस चंद्रचूड़ की जो पीठ थी, बेंच थी, उसका फैसला है। इसीलिए सर्वे, अगर ऐसा नहीं होता तो सर्वे कराने की क्या जरूरत, जो है उसको बना रहने दीजिए।
नहीं, लेकिन उस नहीं, लेकिन नहीं, लेकिन उस फैसले में नहीं, नहीं उस फैसले
नहीं, वो बात आपकी ठीक है, लेकिन इसी से दूसरा सवाल उठता है, फिर उस कानून का क्या औचित्य है? फिर उस कानून का क्या, कानून तो बना ही विवादित, जिन जगहों पर
उस कानून का कोई औचित्य नहीं है।
बिल्कुल उनको उसका फैसला जो है, उनका जो जस्टिस चंद्रचूड़ का था, उसमें सर्वे की इजाज़त दी गई थी।
विवाद है उन्हीं के लिए कानून लाया गया।
इसके लिए ओपन नहीं है कि आगे वो अगर वो वाकई मंदिर का स्ट्रक्चर साबित हो जाता है तो क्या उसको मंदिर बनाया जाएगा, इस पर उसमें वो मौन है।
नहीं नहीं, उन्होंने कहा कि भाई भाई ये ठीक है कि उसका स्टेटस बदला नहीं जा सकता,
खाली
हम्म।
लेकिन पहले ये स्टेब्लिश तो हो स्टेटस क्या था।
जब स्टेटस बदला नहीं जा सकता तो एस्टैब्लिश करने का फ़ायदा क्या? आप कर ली कर भी लीजिए एस्टैब्लिश।
नहीं, एस्टैब्लिश करने का नहीं नहीं एस्टैब्लिश करने का फ़ायदा ये कि अगर वो गलत था तो उसको सही किया जाना चाहिए।
हम्म।
वैसे प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट भी जो है उसको भी चैलेंज किया गया है, उसकी भी
वो भी चैलेंज हुआ, ये वो
वो चैलेंज है, वो
सुनवाई शुरू होने वाली है।
वो अलग बात है।
तो सुप्रीम कोर्ट में
हाँ।
जी।
चैलेंज किया गया है, वो उसका क्या फैसला आता अलग बात है। लेकिन प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को तो सरकार बदल भी सकती है। वो तो लोकसभा में जिस तरह से नरसिम्हा राव लाए थे, तो मोदी सरकार चाहे तो उसको बदल सकती है, उसको अमेंडमेंट कर सकती है, वो तो सरकार के हाथ में है।
हम्म।
लेकिन सरकार खुद करना नहीं चाहती। सरकार चाहती जो भी हो वो अदालत के जरिए हो। राम मंदिर का फैसला भी सरकार कानून बना के भी बनवा सकती थी राम मंदिर, लेकिन उन्होंने अदालत पे छोड़ रखा था।
नहीं, लेकिन इन खासकर क्योंकि अभी दो मुद्दे हमारे सामने हैं, मथुरा का और काशी का। काशी की बात करें तो इसको लेकर के कोई जन आंदोलन खड़ा करना चाहती हो, कोई कोई संगठन खड़ा करना चाहता हो, ऐसा भी नहीं दिखता है।
नहीं, देखिए, राष्ट्रीय स्वयं संघ की अगर मैं संघ की बात करूँ तो मोहन भागवत जी ने बहुत स्पष्ट किया था राम मंदिर मंदिर का जब जो डिसीजन आया था कि अब किसी भी मस्जिद के नीचे शिवलिंग ढूंढने की जरूरत नहीं है। मोहन भागवत जी ने बहुत अपने स्पष्ट भाषण में कहा था कि अयोध्या का एक मामला ऐतिहासिक मामला था, संघ उसका आंदोलन में जुड़ा, अब संघ किसी भी मामले में इस आंदोलन नहीं करेगा। तो यह तय है कि संघ की भूमिका किसी भी इस तरह के मामले में नहीं रहने वाली और संघ इस बात को पसंद भी नहीं करता। लेकिन ठीक है कि अब आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया का सर्वे होगा, फिर क्या निकलता है, और ये बहुत लंबा समय लगेगा, फिर सेशन कोर्ट में जाएगा, फिर हाई कोर्ट में, फिर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी, फिर सुप्रीम कोर्ट की किस बेंच में जाता है, निर्णय होता है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जिस तरीके से अयोध्या के निर्णय में इतना लंबा वक्त लग गया था, तो ये इतना आसान नहीं है कि कुछ आज सर्वे हो गया, कोई पंद्रह दिन में या साल भर में या दो साल में इसका निर्णय होगा।
ठीक है,
ये सालों साल चलने वाली प्रक्रिया है। और जहाँ तक संघ का सवाल है, मुझे लगता है कि संघ इस मामले में अब नहीं पड़ने वाला है।
चलिए अब जरा दो और खबरें जुड़ी, उनका जिक्र हम कर लेते हैं। राहुल गांधी से जुड़ी इस वक्त की खबर यह है कि वो केरल में है और एक हफ्ता केरल में वो रहेंगे। नेचुरोपैथी का ट्रीटमेंट राहुल गांधी ले रहे हैं, उनके घुटने में शिकायत हुई है जब उन्होंने इतनी लंबी यात्रा की, भारत जोड़ो यात्रा, उसकी वजह से। तो एक ब्रेक उनकी राजनीति में आ रहा है और इस बार ब्रेक कहीं विदेश में नहीं आ रहा, ब्रेक देश में आ रहा है और वो भी इलाज की शक्ल में आ रहा है। लेकिन राहुल गांधी बड़े, आप देखिए, क्योंकि चुनाव अब में आगे आने वाला वक्त है और उनकी भूमिका बड़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अब ये एक मेडिकल ब्रेक हम इसको माने या सांसद हैं केरल से,
केरल से भी सांसद थे, वो सांसद भी केरल से थे, थे
नहीं तो अभी थे, अभी तो
अच्छा
नहीं थे।
अभी नावड़ा
अभी तक, सॉरी माफ कीजिएगा, माफ कीजिएगा, केरल
अभी, अभी तो थे में ही है
वायनाड से सांसद थे।
से सांसद थे, केरल से सांसद थे, तो अब केरल में ही जो है वो अपना ट्रीटमेंट करवाने जा रहे हैं।
भाई, क्योंकि अभी तो सांसदी है नहीं।
अब हो सकता है कोई इसको भी यही देखे कि छुट्टी, एक और छुट्टी ले ली राहुल गांधी ने।
नहीं नहीं, अगर अगर किसी का कोई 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 मेडिकल इशू है और उसके इलाज के लिए जाता है, केरल इसके लिए जाना जाता है। केरल में जितने मतलब इस तरह का आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट जो होता है उसके लिए बहुत प्रसिद्ध है, बल्कि उनकी आमदनी का एक बहुत बड़ा ज़रिया है वो। तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि इसको लेकर जो है अब वो सोशल मीडिया पर मीम बनेंगे, ये बनेगा, वो अलग चीज़ है, ले, लेकिन लेकिन कोई पॉलिटिकल इशू इसमें नहीं बनता।
वो अलग बात, उस पर किसी का बस नहीं है। इसमें एक चीज़ और हो सकता है कि वो अगले भारत जोड़ो यात्रा की दूसरे चरण की तैयारी कर, भी कर रहे हो, इसके पहले अपना घुटना ठीक करवा रहे हो,
वो प्रस्तावित तो है
अटल अटल बिहारी वाजपेयी भी गए थे जब 98 में अटल जी की तेरह दिन की जब सरकार गिर गई थी, बाद में तेरह महीने की सरकार बनी, बनी थी, वो गिर गई थी, उसके बाद चार दिन के लिए अटल बिहारी वाजपेयी भी केरल गए थे स्वास्थ्य लाभ लेने के लिए।
प्रस्तावित है
नहीं। अब कई दिनों तक लगातार रोज 20 किलोमीटर चलना वो बड़ी बहुत बड़ी बात थी।
बहुत बड़ी बात है।
खैर जो राहुल गांधी ने किया, आ, ये उसी का जो अभी तक जानकारी है वही कि उसी के बाद से उनको कुछ शिकायत पैरों में होना शुरू हुई है, घुटनों में होना शुरू हुई है, इसके इलाज के लिए वो अब केरल जाने वाले हैं अभी। लेकिन आपने क्योंकि मेरे ही मुंह से निकल गया अभी कि भी वो सांसद हैं, तो ये तो राहुल गांधी को भी रोज ख्वाब में आता हुआ मैं सांसद दोबारा नहीं बना तो भाई कोर्ट में उन्होंने यही कहा मेरे करियर का सवाल है, मेरे आठ साल बर्बाद हो जाएंगे।
और अभी सुप्रीम कोर्ट का निर्णय नहीं आया, नहीं अभी उनके रास्ते बंद भी नहीं हुए ना, अभी सुप्रीम कोर्ट में जजमेंट आना है, चार तारीख को सुनवाई है, हो सकता है सुप्रीम कोर्ट से राहत मिल जाए तो उनकी संसदीय बहाल हो जाए।
तो आपकी बात सही हो जाए।
<laughs> बिल्कुल
जैसे कहते हैं ना मुंह में सरस्वती आ जाती है कभी कभी।
बिल्कुल अभी
मतलब नहीं, भारत जैसे देश में सुन अभी मन मन स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है कि आप राहुल गांधी जैसी शख्सियत को आठ साल के लिए बाहर कर देंगे।
बिल्कुल।
अरे भाई
अब ये इसके लिए सिर्फ और सिर्फ राहुल गांधी जिम्मेदार है। वो ऑर्डिनेंस की कॉपी ना फाड़ते, वो वापस ना होता तो आज वो सांसद होते।
वो तो कहते हैं कि हमने वो जो किया था ठीक है, मैं स्वीकार कर रहा हूँ,
तो हाँ, तो इस, इस इसलिए जो है भाई ऐसा है कि राहुल गांधी हो या कोई हो, कानून तो सबके लिए बराबर है।
भ्रष्टाचार के खिलाफ मैंने बिल्कुल।
हम्म
लालू प्रसाद यादव के साथ भी वही हुआ, मोहम्मद आजम खां के साथ वही हुआ।
रशीद रशीद मसूद पहले विक्टिम थे उसके।
दो दो सौ से ज़्यादा विधायकों सांसदों की विधायकी सांसदी जा चुकी है इस कानून के तहत।
संस्था
तो कोई अगर पहला केस होता तो जरूर थोड़ा आश्चर्य होता, लोगों को शौक लगता कि ये कैसे हो गया।
जी। एक चूंकि समय ज्यादा नहीं रह गया तो अब एक खबर राजस्थान की आपको और बता दें, और जितना बड़ा दावा उसको लेकर किया जा रहा है, क्या वा, वाकई में ऐसी कोई गेम चेंजर योजना ये अशोक गहलोत की साबित हो सकती है? इस पर हमारे मेहमानों की राय आपको बताएंगे। ये जो ये है minimum guarantee, minimum income guarantee scheme, इसमें इनकम की गारंटी ये है कि अब आप सवा सौ दिनों के लिए, गहलोत सरकार जो स्कीम लाई है उसमें गांव में सवा सौ दिन के लिए, शहरों में सवा सौ दिन के लिए आपको रोजगार की गारंटी होगी, जैसा कि मनरेगा की स्कीम है उसमें 25 दिन और जोड़ दिए गए हैं। और अगर आपको कोई जॉब नहीं दे पाती सरकार या जो भी अफसर है वो आपको कोई काम नहीं दे पा रहा है, तो फिर आपको उसके लिए बेरोजगारी भत्ता जो है वो दिया जाएगा उतने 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 दिनों के लिए जितने
अर्बन मनरेगा सवा सौ दिन का, उतने दिन का,
नहीं नहीं,
दिन के लिए आपको सरकार काम नहीं दे पाती,
मान लिया अस्सी दिन का काम दिया तो बाकी दिन का जो है।
हाँ,
तो बाकी 45 दिन के लिए फिर आपको पैसा मिलेगा। इसके अलावा जितने भी और लोग जो मान लीजिए कोई अब कोई दिव्यांग हो गया है, किसी की उम्र बहुत ज्यादा हो गई है, कोई अगर विधवा है, उन किसी की उसकी महिलाएं और उम्र बहुत ज्यादा है, तो वो काम नहीं कर सकती, तो उनको पेंशन मिलेगी। तो इस लिहाज से एक ऐसा नेट तैयार कर दिया जाए जिसमें से कोई व्यक्ति भी छूटे ना जिसको एक मिनिमम गारंटी इनकम ना मिल रही हो, भले काम के बदले मिल रही हो या काम के काम की शक्ल में मिल रही हो। क्या लेकिन चुनाव से दो तीन महीना पहले ऐसी कोई योजना आपको लगता है कोई चमत्कार करेगी?
बड़ा मुश्किल होता है। देखिए, ये बात चल रही है, अरविंद सुब्रमण्यम जब इकोनॉमिक एडवाइज़र थे तब इकोनॉमिक सर्वे में उन्होंने ये प्रपोजल रखा था, ये बात रखी थी, ये विचार रखा था कि ऐसा यूनिवर्सल बेसिक पे, तो उसकी बात हुई थी। उसके बाद लेकिन ये हुआ कि ये, ये चल नहीं सकता। और आपको याद हो 2019 के चुनाव से पहले, लोकसभा चुनाव से पहले राहुल गांधी ने इस तरह की योजना की घोषणा की थी, न्याय योजना, जिसमें छः हज़ार रुपये महीने मिलेंगे।
न्याय योजना,
और कांग्रेस ने उस समय माना था कि ये गेम चेंजर है, ये चुनाव बदल देगी ये इस योजना की घोषणा। तो चुनाव से अगर अगर अशोक गहलोत ने मुख्यमंत्री बनने के बाद ये योजना लागू की होती, उसका लाभ लोगों को मिल रहा होता, तब स्थिति दूसरी होती। अब अब जो है, जब सरकार का के कार्यकाल के अंतिम कुछ महीने रह गए हैं, उस समय इसकी बात करना कि अब सवाल यह है कि सरकार जो है कुल मिलाकर क्या कर रही है कि 100 दिन की जो रोजगार की गारंटी थी उसको बढ़ाकर सवा सौ कर रही है।
सवा सौ कर दिया,
और वो जो मध्य प्रदेश की दूसरे अर्थ में कहें भावांतर योजना जो है, भाव, भाव हाँ हाँ
काम के काम के बदले नोट ये से दे दिया, कामांतर योजना है।
ये कामांतर योजना है। वो भावांतर थी
एक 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 छोटा रिएक्शन आपका और समीर जी का भी, कोई है कुछ गेम चेंजर जैसा कुछ दिखता है इसमें आपको?
नहीं। देखिए, अशोक गहलोत जी एक अपना लाभार्थी वर्ग तैयार कर रहे हैं राजस्थान में। वो चाहे आयुष्मान योजना की तरह उनकी चिरंजीवी योजना हो, स्वास्थ्य की हो, या सस्ते सिलेंडर देने की उनकी योजना हो, पाँच सौ रुपये का सिलेंडर और सस्ता सामान बेचने के लिए उन्होंने जो योजना शुरू की, उसी के तहत उसी कड़ी में ये गेम चेंजर योजना जो एक अर्बन मनरेगा भी उनकी योजना चल रही है, शहर के अंदर मिनिमम गारंटी, ये उसी का उसको और बढ़ा दिया, सौ दिन का एक सौ पच्चीस दिन कर दिया।
जी
अब जो जैसे प्रदीप जी ने कहा कि ये योजना जमीन पर कितना उतरती है, अगर जमीन पर उतर गई, लाभार्थियों तक पैसा पहुंच गया तो निश्चित रूप से लाभ मिलेगा, लेकिन अगर कागजों पर रह गई तो फिर मुश्किल है।
हम्म ठीक है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।